असलामुलेकुम वेलकम टू सादरे ब्लोग यूटूब चैनल आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंटरनेशनल फ्लाइट अपडेट के बारे में जो लोग इंडिया से सहुधी जाना चाते हैं वाया दुबई होते वे इसमें कितने का पैकेज है जो लोग इंड अब को जाना चाहिए और क्या आपको करना चीके तो आज की में पुरी डिटेल में बात करने वाला हूं तो आप लोग मेरे साथ लाइन पर बने लिए तो चलिए वीडियो को स्टाट करने से पहले हं चोटा से रिक्वेस्ट है अगर आप मेरे इस चैनल पे हैशे पहली बा तो मैं आपको बता दूँ आप किसी भी ट्रैवल एजंट से पैकेज लेते हैं तो आप से सत्तर या सी हजार पर चार्ज करेगा अगर आप खुद से जाते हैं तो इसमें आपका 40-50 जार पर खर्च होगा आपको जा सकते हैं किसी एजेंट के आप लफ़रे में ना परें जो म का दुबए में अगर आप दुबए का टिकेट लेते हैं तो वह टिकेट आपको 25-000 और अटाइस जार और अगने का विजट विजा लेते हैं तो उसका चार्ज ऑग दो सो पचास दरम यानि इंडिया का पांच हजार रुपे उसके बाद आगर आप होटल बुक करते हैं 15 दिन के लिए तो पंदरा दिन के लिए होटल बुक करते हैं तो आपको साट या सतर दरम में टू स्टार्ड होटल आपको मिल जाएगा तक्रीबन सो मान के चलिए अगर बहुत से भाई ऐसे भी कह रहे हैं कि अगर हम वहां पे बैड़ ले लेते हैं कोई छोटा सा पीजी आप से वह क्लियर कर लेगा तो आप सकेंड इस्टार्ड होटल बुक कर सकते हैं तो खुल मिला कि आप यह मांद के चलिए पच्चीजार पे और होटल का भी आप 10,000 मानिए 35,000 और भी खाने खर्चे को ले करके एक तक्रीबन मोटा मोटी 40-45 जार पे आपका खर्चा होगा दुबाई में यह टूटल इंडिया से दुबाई जाने में अब सवाल यह रह गया है कि दुबाई से आप सौधी किस तरह से जाते हैं अगर दुबाई से आप सौधी जाते हैं तो इसमें दुबाई में क्या है कि बहुत से ऐसे ट्रैवल एजन्ट है जिस तरह हमारे इंड कंट्री ही माना जाता है अगर आप फुल डॉज वेक्षिन कंप्लेट कियां सौधी में तो यह आपके लिए बहुत अच्छी बात है आप इस यह बाइस जार पर टिकट लेकर डड़क जा सकते हैं तो वहां से अगर आप पैकेज लेते हैं तो यह पैकेज आपको वहां पर प करते हैं तकरीवन आप यह मान के चलिए कि साथ से पैंसट हजार रुपए में आप बिल्कुल सहुदी पहुंच जाएंगे अगर आप छुटी प्याएं तो अगर आप दुबए में काम करते हैं यह दुबए किसी काम से जाना चाहते हैं यह कोई नोकरी ढूंडने के लिए आप जा रहे हैं तो आप विजिट विजा लेकर करके जा सकते हैं बहुत से भाजियों का यह भी सवाल है कि अगर हम एक मैने का विजिट विजा लेते हैं तो ट्रेबल एजेंट बता रहा है कि मुझे 8000 या 10,000 रुपे दो तो आप आप आपको पैसा किसी को देने की जोरत नहीं है आप खुछ से आप विजिट वीजा परचेश कर सकते हैं एक मैने के लिए यह विजिट वीजा किस तरह से परचेश किया जाता है आप नेट पर क्रॉम में जाकर के लिखिए www.emirate Airlines या इमिरेट जो वहां का पॉर्टल होता है दुबाई का आप उस पे सर्च मार है और मारने को वाद यह पूरा डिटेल आजाएगा जो वीजा की केटिकरी है इसमें पूरा सो होना सुरू हो जाएगा तो आप उनसे परचेश कर सकते हैं बहुत आसान तरीके से अगर आप किसी भी ट्रैवल एजेंट से पैकेज लेते हैं वाया दुबाई होते हुए सौधी जाने का तो वह आप से असी से पचासी हजार पे आप से चार्ज करेगा और सतर हजार भी ले सकते हैं बहुत से ऐसे लोग हैं कोई 75 में भी गिया कोई 70 में भी कोई 80 में भी व प्वेशन लोगों के लिए इपडेट है जिननगों ने लिया है वाया नेपाल वाया दुबै और भी यह सप्के Ale Billboard कर सकते हैं यह टिकर्वी ठीट करने तिकट लेना होगा इस डिकट का प्राइज है 22000 पर उसके बाद बाइस हजार पे में आपको यह टिकट भी देगा जो ईपोटल पर उनको अपलोड गरना साथी पोटल पर वह भी अपलोड गड़के वो फॉर्म आपको दे देगा उसके बाद RTPCI test भी करवा सकते हैं RTPCI test का क्या है आप airport भी भी airport पर जाने के बाद भी आप RTPCI test करवा सकते हैं Delhi से अगर आप Dubai जाते हैं तो compulsory है आपका Delhi airport पर एक test होगा repeat PCR test होगा ये airport पर ही test होगा ये test किसी भी लेज में बहार नहीं होता है आर्टी PCI test कहीं भी करा सकते हैं कहीं 1000 भी लग रहे हैं कहीं 1500 भी लग रहे हैं वैसे आप करवा सकते हैं एरपोर्ट पे बहुत आसान तरीके से अभी एक दो दिन पहले जो हमारे जानकार है वो लोग भी गये हैं 500 रुपे के इनका test है उसका slip मैं आप लोगों सामने डिस्प भी आप लोगों को सब्सक्राइब सामने डिस्पैले पर आप बिस्केयं करने बागोद यह सकते हैं वह मत लोगों को दे दीकसे अगर आप टिकट खुद से लेते हैं तो आपको किसी ट्रेवल एजंट पर जाना होगा अगर आप दुबै विजिट विज़ा के टिकट लेते हैं तो आप खुद भी नेट से बुक कर सकते हैं अगर आपका कोई और भी सवाल है आप मुझे किसी और चीज के बारे में जानकाड़ी चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टागराम पे भी कॉंटेक्ट कर सकते हैं बहुत से भाजियों का सवाल ये भी है कि मैं रिगुलर्ड वीडियो सूट नहीं कर पाता हूं काम धिन्दे के सिलसले में थोड़ा ज़्यादे बिजी रहता हूं इसके लिए आप लोगों से माजराच चाहता हूं और मैं कोशिस कर रहा हूं इंसालला की रिगुलर्ड वीडियो अपलोड करूं तो आज की इस वीडियो को मैं यहीं सवाप्त करता हूं तो मिलता हूं आप लोगों से किसी नेक्स वीडियो में किसी नेक्स अपडेट के साथ तब तक के लिए खुदा हाफिज